प्रेंट्स आपका स्वागत है तो फ्यूचर इस सोलर में जैसे कि आपका नम समान चल रहा है कि फ्यूचर है वो सोलर का ही होने वाला है और आज का हमारा टॉपिक है कैसे हम एक सिंगल मौडिवल को बिना किसी बड़े इन्वर्टर और बिना किसी बैटरी बैक अप के साहँ कर सकते हैं step by step में आपको बताऊंगा पूरे detail में उसमें आगे बढ़ने से पहले दोस्तों में रिक्वेस्ट है कि आप देख सकते हैं कि मेरे जो वीवर्स हैं वो 98.4% जो वह हैं जो बिना सब्सक्राइब करें चैनल को देखके चले जाते हैं और 1.6% सब्सक्राइब कर र इलेक्टरिशन अथवा किसी टेक्निशन और किसी इंजिनर की जूरत नहीं है आप घर में खुछ सेट कर सकते हैं इसको यह दो चैनल है जो इंस्ट्रॉक्शर की जो छोटे लेक्स के उपर हैं वो लगेंगे और इसमें आपको अभी मैं लगा के दिखाऊंगा कि कि किस तर रखेंगे तो दोस्तों एंगल जो होता है वो हर स्टेट का हर जो एरिया होता है वहां का अलग रहता है जैसे कि आप जो लैट लॉंग होते हैं लैटिटीट के हिसाब से हमारे हर जिगह का एंगल होता है तो यहां पर हमारा एंगल है वो 28 डिग्री हमने रखा हुए और इ एंकर यहां पर हमने 28 डिग्री रखा हुआ है और हर स्टेट का अलग होता है हर जिस्तिक का अलग होता है अगर आपको इसके डिटेल चाहिए तो आप मेरे से पूछ सकते हैं दूसरों आती है वाथ हमारे एसी मोडिल की तो मोडिए तूसमाडियुल को हम लगाएंगे कि हम जो प्रineslly हो उकता है और उसके अलावा जो हम अगला जो स nearby करेंगे वह इसके बिजाएंगे वह सोद्य पैनल को ताकि वही लेना और उसके बाद में जो यह आपको सामने जी ब इस में connection हमारे पैनले के लगेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं कि पैनले के नीचे हमने काफी सारे पत्थर बगर रख दिया ताकि यह लेना तेकिन अगर इसको fix कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा क्योंकि fix करने के बाद में आधी आएगी बारिश आएगी तो उसमें यह और हमेशा बलकुल fix रहेगा अब बात करते हैं वाइरिंग की जो वाइरिंग में जो आपको connection है यह देखिए दो connection होते हैं इसमें एक male और एक female connector होता है और इसमें सिर्फ male female में male ही socket type का बुसेगा और जो यह है अब हमारा जो है माइक्रो इन्वर्टर में यह लग जाएगा यह माइक्रो इन्वर्टर में हमारे जो है इन्पुट है DC का है जो हमारे solar panel से आया है और इसे जो हमारा output होगा वो AC का होगा और जो Q-side की cable है इसको हम tape कर देंगे और चोड़ देंगे क्योंकि यह आगे further series करने के लिए है यहां पर हम एक single panel यूज कर रहे हैं तो इसको हम आगे स्वाल नहीं करेंगे तो अब आगे हम आपको लिए चलता हूं तो जो यह है हमारा इसको जो inverter module में आपको दिखाया था जहां से हमारे AC का output आना है यह इससे आएगा आप जैसे देख सकते हैं जो हमारे module है उस पर LED जल रही थी वह इसलिए जल रही थी क्योंकि जो हमारी supply है वो बननी शुरू हो होगी थी उसके बाद में हमारा AC का output है हम इस MCV में fix कर देंगे इस MCV को इस MCV की rating यहां पर 6 Ampere की rating है क्योंकि हमारा यहां पर जो inverter का module है 350W का है तो उससे हमारा उपर जा current है वो नहीं जाएगा अगर आप जाएंगा अगर 6 Ampere का नहीं है तो 6 Ampere से उपर की MCV 16 Ampere तक क करेंगे तो वह आपको inverter का module है उसको खराब कर सकता है in case of short circuit इसलिए 16 Ampere से की उपर से हमसे भी आप ना लगाए तो दोस्तों इसके बाद further जो हमारा next step इसके बाद में रहेगा वो यह रहेगा कि जो हमारे जो इसी का जो नीचे के तरफ से उसको हम लगाएंगे जो black वाला है वो neutral है और जो red वाला है वो phase है इसको connect करके हम fix कर देंगे इसको यहाँ पर structure के साथ मैं दोस्तों इसी का ध्यान रखें कि आप जो यह है यह बच्चों से दूर रखें क्योंकि बच्चे आपको पता है रोड़ शरारती होते हैं और हमको इसको इस तरीके से fix करना है कि जो rain water है वो इसमें ना हुज़े और इसको अगर बाद में पॉसिबल हो तो किसी पॉलेशी या फिर किसी प्लास्टिक से कवर कर दें ताकि इसके अंदर जो rain water है वो ना खर गोसे और हमारा जो system है वो एक्दम perfect चले तो हम इसको अच्छी तरीक से fix कर देंगे cable tie लगा के ताकि हमको आगे किसी परिशानी का हमको सामना ना करना पड़े तो दूसरे जैसे आपको मैंने बताया कि जो mcba 6 ampere की है और इससे पहले मैंने आपको बताया था कि इसको इस तरीके से fix कर सकते हैं लेकिन यह fix करने के बजाए अगर आप इसके grouting कर देंगे तो वह better रहेगा लेकिन सिर्फ एक temporary एक अभी यह prototype है आपको सिर्फ एक demonstration देने के लिए दे रखा है तो उस तरीके से हम लगाएंगे जो अब हम यह ac power और जो mcv से निकली है उसको ले जाएंगे नीचे तक और mcv हमने इसको आफ कर रहे है क्योंकि जो हमारा inverter है उसने start कर दिया है remote करना जनरेट करना यह हमारा हमारा जो acdb box है वो आगया है जहां पर हम इसको अपना जो supply है वो आएगी और उसको fix करेंगे और इसके साथ में हम अपना inverter जो है उसको हम अपने mobile से भी monitor कर सकते हैं उसको further में आपको आगे बताऊंगा वीडियो में तो अभी जो है इसको unbox करेंग करने के बाद में जो enforce का envoy है यह है इससे हमारा mobile से भी connect हो जाता है और हम इसको real time monitoring भी देख सकते हैं और जहां पर हम इसको internet से connect कर देंगे वाइफाई से तो उसको हम कर देंगे अब यह 2mc भी लग गई है हमारी दोस्तों इसमें एक current CT है current transformer current transformer इसलिए है क्योंकि जो हमारा current है वो measure करने के लिए कि किस वक्त हमको current ही देगा और किस वक्त हमको current नहीं चाहिए इसका detail में एक वीडियो मैंने बना रखे है आपके लिए उसको आप description में जाके देख सकते हैं यह हम इसको mcb box को fix कर रहे हैं तो दोस्तों जोब में आपको बता है current transformer का current transformer का function यह है कि अ अगर रहा हो तो उसको control करेगा ताकि वो जो supply है वो reverse grid में न जाए अगर grid में चली गई तो हमारे लिए नुक्सान है वो क्योंकि उसका जो meter है तब भी उसी condition में चलता रहेगा जैसे हम उसको right को इस्तमाल कर रहे हैं तो current transformer का यह जो connection है बहुत ही carefully करना है अगर आपने उस कि आप भी export बिल्कुल ना हो और जो अब हमारा generation हो रहा हो तो हम सिर्फ वहीं से इस्तमाल करें तो यह हमारे आप में mcb fix कर देंगे जैसे आप देख सकते हैं जो blue color की जो black color की cable है वह हमारा न्यूट्रल है और जो red color की cable है वह हमारा phase है और दोनों को साथ में हम fix करेंगे mcb के ऊपर जैसे कि आप यह देख सकते हैं सामने और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो current transformer की जो wiring है और जो connection है वह बहुत ही केरफुली करना है अगर वह केरफुली हमने नहीं कर रहा तो हमारा जो import है वह export बन जाएगा और हमारा सारा जो भी हमने यह लगा रहा है सारा का सारा हमारे काम कर नहीं रहेगा और हमारा fail हो जाएगा system fail system इसलिए होगा क्योंकि हम जब भी इस्तावाल करेंगे वह सिर्फ grid को ही देगा और हमारा उसमें फायदा कुछ नहीं होगा तो दोस्तों जैसे कि अब देख सकते हैं की यह भी mcb अमने फिक्स कर दिया है जो राइट वाला है फेज है और जो लेफ्ट साइड वाला ब्लैक वाला है वह neutral है यह दिखिए जैसे कि आपको सामने यह मैने आपको दिखाया है कि जो राइट साइड वाला है वो फेज है और जो लेफट साइड वाला है वो नीट्रिल है इसको यहां से बहुत ही ध्यान से आपको देखना है और यह हमारे सामने अब हम MCB box है इसके अंदर इसको fix कर देंगे और जो हैं यह लेफ्ट साइड वाले में लेगेंगे लेफ्ट में आपका जो है नूटर लगेगा और राइट में आपका फेज लगेगा इसका मैं भी फिक्स कर देंगे और इसके फिक्स करने के बाद मैं फर्दर आपको कनेक्शन में बता हूंगा तो दोस्तों यह CT के जैसे मैं आपसे बात कर रहा था कि यह CT है, CT का मतलब होता है current transformer, अब हम इस current transformer को connect करेंगे और जो यह blue और white color cables देख रहे हैं, इसको envoy में connect करेंगे, और जो envoy है, यह हमारा connect उससे भी हो जाएगा, जो इस solar की तारह आ रहे हैं उपर से, आप यह देख सकते हैं, जो red वाली है, वो CT के उपर से निकलेगी, जैसे कि आप यह देख सकते हैं, कि एक इसमें input है, जो arrow के direction में जो red वाली तार है, सिर्फ वो ही जाएगी, और दूसरी नहीं जाएगी, यह चीज़ आपने बहुत ध्यान से देखनी है, कि जो red वाली तार है, वो ही जाएग जाएगी, red के साथ में, और जो black के साथ में, वो black वाली जाएगी, अगर हमने इसके direction उल्टी कर दी, तो यह हमारे लिए फायदे मने रहेगा, यह हमको loss करेगा, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुको, import और export का हमारा पंगा हो जाएगा, export के जगा import हो जाएगा, import के जगा export हो जाएगा, जो हम इसको लगा रहे हैं, वो काम कर नहीं रहेगा, यह जीज़ बहुत एक, बहुत ही important है, जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है, अगर आप यह लगा रहे हैं तो, उसके बाद में हम अभी black वाले लगाएंगे, इस तरीके से नीचे, और यह MCB भी हमारी 6 Amp किये, अगर आप क्या 6 Amp यह नहीं है, तब आप लगा सकते हैं, यहाँ पर देखिए, कि जो यह CT है, मैंने आपको पहले सुन जा चुका हूँ, जो जिस तरफ डारेक्शन है, उस तरफ आपका रेट वाला उपर की तरफ जाएगा, अधरवाइस यह दिक्कत करेगा, और हम हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आपस में रिवर्स हो जाएगे, और हमको बहुत दिक्कत करने वाले हैं, तो दोस्तों फिर अगली हम लगाते हैं इसको, कि यहाँ पर हम जहाँ पर फिक्स कर रहे हैं, CT को, अब हमने क्या किया है, जो MCB के अंदर, MCB box के अंदर CT हमारे फिक्स नहीं हो पा रहा था, वो हम यहाँ पर लगा रहे हैं, तो दो CT लगेंगे, जो दूसरा CT है, वो यह देखिए, जो है, यह T1, T2, यह इसके बगल वाले पॉइंट में आके लगेगा, यह इंपोर्ट और export control करने के लिए है, जिसमें इसी के साब से current हमारे जो inverter है, वो fix करेगा, अगर हमको supply जादद चाहिए, तो वो full बनाएगा, अगर हमको supply कम चाहिए, तो उसको control करेगा, और हमारे जो grid से supply है, हमारी कम हो जाएगी, तो इस तरीके से हम इसको fix कर देंगे, तरीके से कि यहाँ भी थोड़ा लंबा है, हमारे जो system है, थोड़ा quality का काम करने के लिए, अब जाए हम जो यह AC आप जो देख रहे हैं, यह grid की तार है, जो हम supply लगाएंगे, जो हमारी left वाली MCV है, वहाँ पर, अब यहाँ पर क्या है, आपको ध्यान रखना है, कि जो grid वाली तार है, वो हम क इस तरफ live आ रहा है, उस तरफ line आ रही है, उस तरफ हमको लगाना है, तो इसको यह भी बहुत जहांते दिखने वाल चीज है, अगर हमने इसको neutral और phase उल्टा कर दिया, तब भी हमारा जो current है, वो grid वोड हो जाएगा, हमारा right side में हमेशा phase रहता है, तो इस तरफ phase आ रहा ह इस तरही के से हम जो यह red वाली wire है, यह हमिशा right की तरफ लगाएंगे इसमें, और हमारा जो system में इसके बाद में काम करने लगा जाएगा, तो इसको हम जब 3-pin socket में लगा देंगे, हमको यहाँ पर earthing भी करनी चाहिए system की, लेकिन अभी यहाँ पर earthing हम नहीं कर पा रहे है लेकिन earthing बहुत ज़रूरी है, अगर earthing नहीं होगी तो हमारे जो यह panel है, जो system है, यह lightning में खराब भी हो सकता है, और इसके हमारे जो electrical equipment है, वो भी खराब हो सकते हैं दोस्तों फर्दर अभी इसको हम fix करते हैं, इसको fix करने के जाद में हमारे fix हो गया, और इसको हम सीधा उसमें लगा देंगे, और उसमें लगाने से पहले, हम यहाँ पर जो आपको left side वाला MCB है, उसमें लगाएंगे यह जो red वाला है, वो red में लगेगा और जो black वाला है, वो black में लगेगा, जैसे आपको पहले बता चुक हूँ, जो red वाला है, वो हमारा face है, और जो black वाला है, वो हमारा neutral है यह हमारा, जो grid की दार है, यानि कि हम supply जहां से हमारी power आ रही है, आपकी चाहिए वो कोई भी electricity board है, वहां से power आ रही है, यह वो power है, और दूसरी power नहीं है यह हमारा जो पूरा system है, पूरे complete अब install हो चुका है, जैसे आप देख सकते हैं कि हमने किसी बड़े inverter का इस्तवाल नहीं किया, सिर्फ हमने 3 mcb का इस्तवाल किया है, और एक micro inverter का, और एक हमारा जो यह envoy remote monitoring device है, इसका किया है इसको connection को यह बर दुबार हम confirm कर लेते हैं, कि जिस तरीके से जाना चाहिए, वो उस तरीके से है नहीं है, यह हमारा system है, पूरा लग गया, और अब हम यह सारे connection करने के बाद में, हमने mcb on कर दिया, अगर red light जल रही है, तो हमारे connection खराब है, अगर green जल रही हमारे connection सही है जैसे का आप देख सकते हैं, green light जल रही है, अब हम इसको remote monitoring है, वो करेंगे, download करेंगे app, play store से, installer, tool kit, जी हाँ, यह दोस्तो, play store में आपको मिल जाएगा यह, envoy के लिए, सिर्फ यह envoy के लिए है, और किसी के लिए नहीं है, इसमें आप confuse मत होना, यह थोड़ी look in details है, तो अब इसको wifi से connect करेंगे, यह envoy का, अब इस आपडेट मांग रहा है, यह software update हो गया हमारा, इस तरीके से हमारा पूरा जो है, अब हम इसको monitor कर सकते हैं, कि कितने हमारी विजली बन रही है, कितने हमारा generation हो रहा है, और हमको import हो रहा है, यह export हो रहा है, हम सब यह देख सकते हैं, तो हमारा हो गया है, AC module, Indian grid profile, क्योंकि जो हमारा grid है, वो इंडियन है, 230W और 50Hz के साफ से चलता है, उस तरीके से हम लेंगे, और system size लेंगे, हमारा जो है, 350W का panel है, और उसके हलाब से जो बाकी जो चीज़े हैं, वो हम set करेंगे, जैसे कि अभी देख सकते हैं, कि हमारा जो यह app है, almost configured हो गया है, अब उसके आद हम पूरा देख सकते हैं, कि हमारे कितना generation हो रहा है, अब जो हम है, इसको अपने Wi-Fi जो है device, उससे जो network है, उससे connect करेंगे, यह हमारे जो Wi-Fi है, उससे connect हो गया है, यह एंफेस अनरजी है, let's sign in to, यहाँ पर हम उसकी website पर जाके, sign in करेंगे, और sign in करने के बादने, इसको हम कभी भी कहीं से भी monitor कर सकते हैं, जो हमने username password बनाएए थे, आप अपने हिसाब से, जो पर आपका username password है, उससे आप login कर सकते हैं, system active, यह हैं दोस्तों, यह हमारा 72 watt का है, और consumption है, वो हम देख सकते हैं, कि हमारी consumption कितनी हो रही है, हमारा production कितना हो रहा है, यह देखे, यह सामने आपके आगया है, बिल्कुल detail में, और इसको हम जब मरजी चाहें तो देख सकते हैं, क्योंकि आप हमेशा इंटरनेट कहां connect रहेगा, लेकिन यह आपको supply वो तभी देगा, या फिर जो ही आपको generation तभी देगा, जब यह online होगा, आप इसके बात करते requirement है, आप कहां लगाना चाहते हैं, आप मेरको please comment box में डालें, तो मैं आपको definitely इसके उपर अपना reply करूँगा, और हर आपके question के उपर answer करूँगा, अगर answer reply करना वैसे possible नहीं हुआ, तो मैं आपके लिए video लेकर आऊँगा, इस तरीके साब यह देख सकते हैं, कि किस तरीक जो भी requirement है, दोस्तो मेरे जानल को please subscribe करें,